Hello everyone, welcome back to my channel English with Shivay classes. आज हम पढ़ेंगे Kabir दास की जो वर्सेस चल रही हैं उसका नेक्स्ट पार्ट को हम डिस्कस करेंगे। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने Kabir दास जी को वर्सेस थी verses one, second and twelve को डिस्कस किया। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाकर चैनल पर देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। हमेशा कहो पुरातन बात, ये है उनकी वर्सेस ट्वेल्व कि हमेशा पुरातन बात को बोलो। Tell me O swan your इंसान जो your ancient tale, मुझे बताओ हे हंस अपनी प्राचीन कहानी। From what land do you come from, कि तुम कौन सी लैंड से आए हो। ओ स्वान ओ हंस, to what shore will you fly, कि तुम कौन से किनारे से के उड़कर आए हो। Where would you take your rest, कि हे हंस तुम कहाँ विश्राम करोगे। And what do you seek, और तुम क्या खोज रहे हो। इवन दिस मॉर्निंग, कि इस सुबह, ओ स्वान अरे स्वान, अवॉक उठो, उठो नहीं, अवॉक जागो, अराइज उठो, एंड फॉलो मी और मेरे पीछे आओ। देयर इज ए लैंड, यहाँ एक धरती है, वेयर नो डाउट, जहाँ पर कोई डाउट नहीं है, कोई सौरो नहीं है, कोई सौरो का रूल नहीं है। Where the terror of death is no more, जहाँ मौत का, जहाँ पर मौत का भय भी नहीं है। There the woods of spring are a bloom, यहाँ वसंत के जंगल खिले हैं। एंड द फ्रेगमेंट सेंट, और सुगंधित हवा, जो फ्रेगनेंट सेंट है वो यहाँ पर वसंत के जंगल खुले हैं और सुगंधित हवा बह रही है। He is born on the wind, और वह हवा इसमें पैदा होती है। There the bee of heart is deeply immersed and desired no other joy, वहाँ जो हार्ट की बी यानी कि हृदय की मक्खी, इट डीपली इमर्स गहराई में डूबी हैं, and desired no other joy, और किसी हैप्पीनेस की इच्छा नहीं करती हैं। मेरे पीछे आओ जहाँ पर कोई भी दुख नहीं है, कोई भी मतलब सौरो नहीं है, जहाँ पर मौत का कोई भय नहीं है, सुगंधित हवा बहती है जैसे कि वो उसी में पैदा हो, और जहाँ की जो मधुमक्खी हैं वो गहराई से डूबी हुई हैं और उन्हें किसी भी चीज़ की इच्छा नहीं है। हमेशा कहो पुरातन बात, ये है वर्सेस ट्वेल्व। नेक्स्ट अब देखते हैं इसकी summary. Kabir Das the saint poet address the soul, जो Kabir दास हैं वो आत्मा को आत्मा को संबोधित करते हुए कहते हैं, एज अ स्वान, आत्मा को एक हंस की तरह संबोधित करते हुए कहते हैं, एंड आस्क और पूछते हैं, इट्स वेयर डाउट्स, कि कहाँ से आए हो। He says that essentially it has come from, कि ये निश्चित रूप से वहाँ से आया है, उस ज़मीन से आया है। There is no hardship and sorrows, जहाँ पर न दुख है, जहाँ पर कोई भी दुख नहीं है। Where there is no fear of death, जहाँ पर मौत का कोई भय नहीं है। The land must be full of flowers and fragrance, वहाँ की धरती निश्चित रूप से फ्लावर्स और फ्रेगनेंस से भरी होगी। That is the reason the bee है left the desire of honey, मधुमक्खी भी शहद में डूब गई हैं और उन्होंने it is fully satisfied the nectar available there, वो निश्चित रूप से शहद में डूब गई हैं और उन्होंने शहद पाने की और भी इच्छा अपनी छोड़ दी है। ये है इनकी वर्सेस 12 कि हमेशा कहो पुरातन बात। नेक्स्ट इनकी वर्स है वर्सेस नंबर 53, कौन मुरली शब्द सुन आनंद भयो। ये है इनकी वर्सेस 53 कि ऐसा कौन है जो मुरली की आवाज़ सुनकर आनंद में डूब गया है। What is that flute whose music thrill me with joy, कि कौन मुरली, what is that flute, क्या जिसका संगीत मुझे आनंद से भर देता है। The flame burns without a lamp, दीपक के बिना ही लौ जलती है। The lotus blooms without a root, कमल बिना जड़ के खिलता है। Flowers bloom in the cluster, फूल गुच्छों में खिलते हैं। The moon birds is devoted to the moon, चंद्रमा, चंद्रमा का जो पक्षी है चंद्रमा को समर्पित है। With all its heart the rain bird longs for the shower of rain, कि वर्षा पक्षी जो पूरे मन से वर्षा की फुहार की अभिलाषा करते हैं। But upon whose love does the love constitution his entire life, लेकिन प्रेमी अपना पूरा जीवन किसके प्रेम पर केंद्रित करता है। कि जो प्रेमी है वो अपना पूरा जीवन किसके लिए कॉन्सेंट्रेट करता है? What is that flute whose music thrill me with, कि ऐसी कौन सी मुरली की धुन है जो मुझे आनंद से भर देती है? The flame burns without a lamp, बिना लौ के दीपक जलता है। The lotus blooms without a root, जो लोटस है वो बिना जड़ के है। फ्लावर्स ब्लूम्स विद इन, जो फूल हैं गुच्छों में हैं। The moon bird is devoted to the moon, जो चंद्रमा का पक्षी है वो पूरी तरह मून को समर्पित समर्पित है। With all his heart the rain birds longs for the shower of rain, but upon whose love does the lover concentrated his life. लेकिन एक जो प्रेमी है वो अपनी पूरी लाइफ किसके लिए कॉन्सेंट्रेट करता है? ये आप देखते हैं इसकी summary. The mystic poet Kabir says that he wants to find out the flute whose music is melodious. रहस्यवादी कबीरदास जी बोलते हैं कि उस बांसुरी का पता लगाना चाहते हैं जिसकी मधुर तान पर वे आनंद में डूब जाते हैं। He is immersed in the sweetness of the music. वे उस स्वीटनेस म्यूजिक को ढूंढना चाहते हैं। He is feeling immense pleasure, जिससे वो बहुत ही ज़्यादा आनंदित महसूस महसूस करते हैं। ही नोज, वो जानना चाहते हैं, बिकॉज ऑफ डिवाइन पावर, क्योंकि जो डिवाइन पावर है, क्योंकि जो डिवाइन पावर है लैम्प की, जो, जो जल रही है बिना बत्ती के जल उठती है। फ्लावर्स ब्लूम, फूल खिल उठते हैं। मून बर्ड, जो मून बर्ड है on rain bird devote themselves in the pursuit, वो भी बारिश की कामना करते हैं। In the last line he urges, वो आग्रह करते हैं, ही ऑल्सो वांट, वे अपने आप को सरेंडर करना चाहते हैं, अपने लव को और अपनी लाइफ को उस लवर के लिए। And wants to seek him, और अपना और उसको खोजना चाहते हैं। नेक्स्ट है उनकी वर्सेस 69, जो खुदा मस्जिद वसत है, जो खुदा सॉरी जो खुदा मस्जिद वसत है, ये है इनकी वर्सेस 69 कि जो खुदा मस्जिद वस, वसत है, कि जो खुदा मस्जिद के अंदर बसता है। If God be within the mosque there then to whom does this world belong.
कि यदि ईश्वर मस्जिद के भीतर है तो ये संसार किसका है? If Ram within the image which you find upon your pilgrimage, यदि राम उस इमेज के भीतर हैं जो अपनी, जो आप अपनी तीर्थ यात्रा पर जा, जाते हो, then who is there to know what happens without you, तो यह जानने वाला कौन है कि बाहर क्या हो रहा है। Hari is in the east, Hari east में है, अल्लाह वेस्ट में है। Look within your heart, तो अपने हार्ट के अंदर देखो। For there you will find both Karim and Ram, तो आप अपने अंदर करीम और राम दोनों को पाएंगे। All the women and all the men and women of the worlds are his living forms, जो जितने जीते जागते आदमी और औरत हैं और औरत हैं। Kabir is the child of Ram and Allah, Kabir Allah और राम का चाइल्ड है। ही इज माई गुरु, वो वही मेरा गुरु है। ही इज माई पीर, और वही मेरा पीर है। मतलब वो इसमें कह रहे हैं कि ईश्वर यदि मस्जिद में है तो ये संसार किसका है, और यदि राम छवि के अंदर हैं तो आप तीर्थ यात्रा पर क्या पाते हो। ये जानने वाला कौन है कि बाहर क्या हो रहा है। हर जो राम वो हैं, भगवान हैं, हरि हैं, मतलब हरि पूर्व में है, अल्लाह पश्चिम में है। अपने अंदर झांक कर देखो, वहाँ तुम्हें करीम और राम दोनों मिलेंगे। संसार के सभी मैन एंड वुमेन उन्हीं के लिविंग जीवंत रूप हैं। Kabir अल्लाह और राम की संतान है, संतान है और ही वही मेरे गुरु हैं और ही इज माई पीर। अब इसकी समरी देखते हैं। The great poet Kabir, Kabir Das comment upon the people who hates one another on the name of religion and quarrel for the sake of religion. जो महान कवि Kabir दास हैं वो उन लोगों पर कमेंट करते हैं जो एक दूसरे से धर्म के नाम पर हेट करते हैं और झगड़ते रहते हैं। अकॉर्डिंग टू हिम, उनके अनुसार a man should see himself, एक आदमी खुद अपने अंदर देखे। God lives in the soul of man, भगवान उनके अंदर ही निवास करता है। He does not discriminate human beings on the name of religion, वो ह्यूमंस को नाम धर्म के नाम पर नहीं बांटते। Because he was not decide humanity, क्योंकि वो ह्यूमैनिटी के द्वारा डिसाइड नहीं होते। On the name of Ram and Rahim, वो राम और रहीम के नाम पर डिवाइड नहीं होते। ये थी Kabir दास की वर्सेस। इससे प्रीवियस वीडियो में हमने थ्री वर्सेस को डिस्कस किया और इसमें हमने थ्री वर्सेस को डिस्कस किया। ये आपकी फोर B.A.4th semester की 4th unit कंप्लीट हुई। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.